नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम बात करने वाले हैं कन्या राशि वाले जातक का सितंबर, अक्टूबर और नवंबर 2020 का महीना कैसा रहने वाला है। हमारे गुरुदेव यानी कि 30 जून को धनु राशि में प्रवेश कर चुके हैं और 20 नवंबर तक धनु राशि में ही रहेंगे। साथ ही साथ आपके चतुर्थ भाव में गोचर करेंगे। उसके बाद मकर राशि में प्रवेश करेंगे। इसमें देखिए राहु का गोचर सबसे महत्वपूर्ण माना जा रहा है, क्योंकि राहु जो है अभी मिथुन राशि में है। 23 सितंबर 2020 तक आपके दसम घर में ही रहने वाले हैं और 23 सितंबर 2020 को मिथुन राशि से वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। शनिदेव मकर राशि में हैं और उसके पंचम भाव में रहेंगे और साथ ही साथ वक्री अवस्था में चल रहे हैं और 29 सितंबर 2020 तक वक्री अवस्था में ही रहेंगे। उसके बाद फिर धीरे धीरे शनिदेव अस्त हो जाएंगे। शुक्र जो है, इसमें शुक्र का जो राशि परिवर्तन होगा वो कर्क राशि में, सिंह राशि में और कन्या राशि में गोचर करेंगे। दोस्तों, हम सभी ग्रहों का सटीक विश्लेषण करके बताएंगे कि आपका ये तीन महीना यानी सितंबर, अक्टूबर और नवंबर का महीना कैसा रहेगा। बुध देव का अभी सितंबर में 2 सितंबर को राशि परिवर्तन होगा, दूसरा होगा 22 सितंबर को राशि परिवर्तन, जो कि आपके राशि के स्वामी हैं। काफी महत्वपूर्ण साबित होगा कन्या राशि वालों के लिए। हम आपके हेल्थ के बारे में बात, बात करेंगे, आपके प्रेम जीवन के बारे में बात करेंगे, आपके करियर के बारे में बात करेंगे। कन्या राशि वालों, हम आपके धन संबंधी के बारे में बात करेंगे, यानी कि तमाम पहलुओं के बारे में बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं कन्या राशि वाले जातक आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। आप जो है एक ऐसे इंसान हैं जिसके लिए आराम एवं सुख सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आराम ज़्यादा पसंद करते हैं, यानी कि किसी भी कार्य को ज़्यादा अगर मेहनत होता है तो थोड़ा सा आराम करना आपको पसंद है। आप जो है किसी भी अपने कर्तव्यों का पालन ठीक ढंग से करने में बहुत ही सक्षम होते हैं। केवल आप सारी जिम्मेदारियों को निभाते हैं और उसे उस परिणाम को पूरा करके ही मानते हैं। अपने मेहनत के बलबूते कन्या राशि वालों सारे काम आप अकेले ही कर लेते हैं। थोड़ा सा यहाँ खुश नहीं होते सिर्फ अकेला रहने के कारण। अकेले रहना आपको अच्छा नहीं लगता, इसलिए आप एक अच्छा बेहतर मित्र खोजते हैं और अपनी तरह एक ईमानदार व्यक्ति यानी आपको मित्र भी चाहिए और उसकी महत्व को भी आप समझते हैं। आप जो हैं कन्या राशि वालों एक सक्षम व्यक्ति हैं और कार्यकुशलता की प्रशंसा करते हैं। आपको अपने विरोधियों से, शत्रुओं से ऊपर उठने के लिए कठिन परिश्रम करना पड़ता है और आप उनसे आगे बढ़ जाते हैं। थोड़ा ज़्यादा मेहनत होने के कारण थोड़ी सी आपको इस दरमियान स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो सकती है, लेकिन इस दरमियान अगर आप व्यवसाय करते हैं, बिजनेस करते हैं तो आपको ज़बरदस्त लाभ देखने को मिल सकता है। अगर हम स्वास्थ्य के बारे में और ज़्यादा बात करें तो कन्या राशि वालों आप जो है आर्थिक मामलों में काफ़ी चतुर हैं, चतुर हैं और प्रशंसक भी हैं।
हालांकि आप पुरानी एवं परखी हुई वस्तुएं के प्रशंसक हैं, लेकिन नई वस्तुओं को भी पर्याप्त मौका देते हैं। आप काफ़ी सहज व्यक्ति हैं और बच्चों के प्रति अपने प्यार के लिए जाने जाते हैं। कन्या राशि वाले जातक आप अपने विस्तृत होते हुए परिवेश के बारे में बहुत अच्छा अनुभव करेंगे, लेकिन आपके परिजन इस बात का इस बात को लेकर निराश होंगे कि आप करना चाहते हैं उसके लिए समर्पित कर दें जो आप करना चाहते हैं, या आप जो कहना चाहते हैं उसको सबके सामने बोल दें, किसी भी चीज़ को गुप्त ना रखें। नए दोस्तों से आप काफ़ी लगाव का अनुभव होगा। आपके गलत खान पीन के कारण आपका स्वास्थ्य थोड़ा सा यहाँ पर प्रभावित हो सकता है। बाहर के खान पीन से सावधान रहना है और यहाँ पेट की समस्या हो सकती है। साथ ही साथ सर दर्द या ब्लड प्रेशर या डायबिटीज़ की बीमारी है तो परेशान कर सकती है, या बीपी की समस्या से परेशान हो सकते हैं। वाहन से सावधान रहें, वाहन के दुर्घटनाओं के भी योग बन रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आप वाहन संबंधी चीज़ों से आ, आप परहेज करते हैं तो निश्चित तौर पे आपको दुर्घटना नहीं होगी, लेकिन सावधानी पूर्वक चलें। बस ड्राइविंग करते हैं तो सावधानी पूर्वक चलें। अगर हम आपकी लव लाइफ और पारिवारिक जीवन संबंध के बारे में बात करें तो देखिए, आपका पार्टनर से बात करने के लिए काफ़ी धीरज से काम लेना होगा। अगर शांति बनाए रखनी है तो सोच समझकर बोले। छोटी छोटी कुछ कहा सुनी गंभीर रूप धारण कर सकती है, हालांकि ऐसा कभी कभार ही होता है। इसे अधिक तूल मत दीजिए। चुप्पी साधना सबसे बेहतर होगा। अपने साहस को एकत्रित कर एक महत्वपूर्ण व्यक्ति को बताएंगे। आप सभी अवसरों का लाभ उठाएंगे जो आपको मिलेगा। ग्रहों की जो विषम परिस्थिति के कारण यहाँ पर कन्या राशि वालों आपको अन्य चीज़ों के बारे में परवाह नहीं रहेगी। आपको किसी आपको किसी मजाकिया आदमी से मिलकर मजाक करने का मौका मिलेगा और वह व्यक्ति आपके दिल के काफ़ी करीब होगा। दूसरों की बातों पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है। प्रेम में पड़े इस राशि के जातकों के लिए यह समय बहुत अच्छा नहीं है। आप अपने पार्टनर को समझने में असमर्थ हो सकते हैं, जिसके कारण थोड़ा अलगाव पैदा हो सकता है। मेरे प्रिय मित्रों, कन्या राशि वालों, अब हम बात कर लेते हैं आपके धन के बारे में। आपको धन की जो आर्थिक स्थिति रहेगी आपकी कैसी रहेगी। धन संबंधी मामलों में ग्रह गोचर का परिवर्तन होने के कारण ऐसा संकेत मिल रहा है, कन्या राशि वालों आपका किस्मत दोबारा पलटने वाली है। कार्यस्थल पर कुछ हद तक तनाव हो सकता है, लेकिन आपको अपने जरूरी कार्य की अपेक्षा नहीं करनी है। अपनी कागजी कार्रवाई को पूरा करने और सभी सरकारी आवश्यकताओं को पूरा करने में सावधान रहें। आप एक छोटी लेकिन महत्वपूर्ण गलती अपनी लापरवाही के कारण कर सकते हैं। हालांकि अगर आप अपने पार्टनर के साथ या स्वयं अकेले दम पर व्यवसाय का विस्तार करना चाहते हैं तो कन्या राशि वालों ये आपके लिए उत्तम समय कहा जा सकता है। लेकिन किसी पार्टनर के साथ करते हैं, मित्रों के साथ करते हैं तो यहाँ पर विवाद की स्थिति बन सकती है, तो सावधानी से काम लें और अपने शब्दों पर नियंत्रण बनाए रखें। आकस्मिक धन लाभ के योग बन रहे हैं तो आपको यहाँ धन संबंधी समस्या नहीं होगी। धन को एकत्रित करने में आप लगे रहते हैं, बैंक बैलेंस आपका बढ़ेगा, जैसे लॉटरी, सट्टा, शेयर मार्केट से लाभ होने के योग बने हुए हैं। तो कन्या राशि वालों, आपको यहाँ पर धन से संबंधित किसी भी चीज़ में कमी नहीं आएगी। आपकी वित्तीय जरूरतों पर यानी कि अनसूझी मांगों की वजह से दिन परेशानी में रह सकता है। अपने सभी बकाया राशि का भुगतान कर दिया है, यह सुनिश्चित करने के लिए अपने सभी बिलों और अन्य दायित्वों को यानी जांच करें। जो आपने किसी को अगर कर्जा दे रखा है या किसी से आपने ले रखा है या कोई ऐसा बिल है जो आपका अटका हुआ है तो उसको सुनिश्चित करें, उसकी जांच करें, पड़ताल करें और फिर सही निर्णय पर आप आगे बढ़ें। आपको कुछ पुराने कर्ज का भुगतान करना पड़ सकता है सितंबर, अक्टूबर और नवंबर के महीने में, जिसे आप भूल चुके थे या काफ़ी पहले ले चुके थे, जो आपको याद नहीं था। मेरे प्रिय दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कन्या राशि वालों, आपके लिए मेरा क्या मोटिवेशनल शब्द है, या यूं कहें तो आज का विचार क्या है। कन्या राशि वालों, जीवन का सबसे बड़ा भ्रम है लोग जो है अपनी आवश्यकता के मुताबिक हमेशा इस्तेमाल करते हैं और हमको लगता है वह हमसे बहुत प्यार करते हैं। अतः जब काम समाप्त हो जाता है तब दूध से मक्खी की तरह निकाल कर फेंक देते हैं। यही कड़वी सच्चाई है जीवन की। आपने बिल्कुल सही सुना है कन्या राशि वालों। इसलिए दोस्तों, आप जो है अभिमानी व्यक्ति को ज़्यादा दोस्ती का हाथ मत बढ़ाइए, अपने ज़िंदगी में आगे बढ़िए। अब हम बात कर लेते हैं कन्या राशि वाले जातक के लिए अनोखा टोटका। दोस्तों, आप जो है अपाहिज या फिर किसी विकलांग व्यक्ति को अनाज का दान कीजिए या फिर उसे सम्मानपूर्वक खाना खिलाइए। हो सके तो आप उसे खीर खिलाइए, खीर के साथ यथा योग्य दक्षिणा दीजिए और वस्त्र का दान करिए उसे। इससे क्या होगा कि आपका ग्रह गोचर का बुरा प्रभाव जो है वह सब कुछ दूर हो जाएगा। मेरे प्रिय मित्रों, कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर दें और कमेंट में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें। और दोस्तों, कन्या राशि वालों, ये था सितंबर, अक्टूबर और नवंबर के महीने में आपका राशि परिवर्तन और कन्या राशि वालों आपका किस्मत दोबारा पलटने वाली है। तो दोस्तों, इन तीन महीनों में आप ये उपाय करके अपने बुरे प्रभाव जो ग्रहों के हैं उसे आप दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।